हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आलू की बहुत ही खस्ता मज़ेदार मटरी। ये बहुत सारी लेयर वाली मटरी को आप लंबे समय के लिए स्टोर करके भी रख सकते हो। तो आप इस मटरी को चाय के साथ या सफ़र में कभी भी इंजॉय कर सकते हो। तो चलिए आज की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पे एक बॉईल किया हुआ आलू लेंगे। अब आलू को मीडियम होल से ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। यहाँ पे मैं आलू को फोड़ना नहीं है, नहीं तो उसमें चंक्स रह जाते हैं। तो ये लीजिए, आलू यहाँ पे अच्छे से ग्रेट हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे लगभग डेढ़ कप मैदा, साथ ही डालेंगे टेस्ट के अनुसार आधा चम्मच नमक और उसी के साथ डालेंगे यहाँ पे एक बड़ा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को आप हाथों से ऐसे क्रश करके डालें, इससे अजवाइन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। साथ ही डालेंगे लगभग आधा कप बेसन। अब हम मोन के लिए डालेंगे यहाँ पे चार बड़े चम्मच देसी घी। यदि आपके पास यहाँ पे घी नहीं है तो यहाँ पे आप तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इन सभी को बहुत ही अच्छे से क्रम्बल करते हुए में मिक्स कर लेना है। इनको मिलाते हुए मैं यहाँ पे पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि हमने यहाँ पे इसमें आलू का यूज़ किया है ना, तो इसमें पानी बहुत ही कम लगेगा। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट सा डो बना के तैयार कर लेना है। तो ये लीजिए, यहाँ पे बहुत ही बढ़िया सा डो बन के तैयार हो चुका है। अब हम इसको 10 मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे। तो 10 मिनट के बाद देखेंगे आटा भी यहाँ पे अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसकी मीडियम साइज़ की लोइयाँ बना करके तैयार करेंगे। यहाँ पे मैं लोइयाँ मीडियम साइज़ की बनानी है, जितनी हम रोटी के लिए बनाते हैं ना, तो बस उसी तरीके से हम यहाँ पे लोई बना करके तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे कुल पाँच लोई बना करके तैयार कर ली हैं। अब इन रोटियों को बेलने के लिए यहाँ पे सरफेस पे थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और इसके बाद हम इसको बहुत ही आसानी से बेल करके तैयार करेंगे। बीच बीच में आप थोड़ा सा सूखा आटा लगाते रहिए ताकि ये बहुत ही आसानी से बेल जाए। तो हमें इस रोटी को बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, बस मीडियम साइज़ की रोटी के आकार का बना करके तैयार कर लेना है। तो ठीक इसी तरीके से हम यहाँ पे पांचों रोटियाँ बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए, यहाँ पे पांचों रोटियाँ मैंने बेल करके तैयार कर ली हैं। तो यहाँ पे आप एक बात याद रखें कि इन रोटियों को बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है, बस रोटी के आकार का पतला बेल लेना है। अब हम यहाँ पे एक बिला हुआ भाग लेंगे और उसमें ऊपर से देसी घी लगा देंगे। घी को हमें चारों तरफ हल्का हल्का सा लगा देना है। उसके बाद हम इसमें ऊपर से थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे। मैदा डस्ट करने के बाद हम इसमें रोटी की लेयर फिर से लगाएंगे।
और उसके ऊपर भी घी लगा के थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे। तो ठीक इसी तरीके से हम इसमें तीसरी लेयर भी लगाएंगे और उसमें फिर से घी लगा करके थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे। तो ठीक इसी तरीके से यहाँ पे पांचों रोटी की लेयर को लगा करके तैयार कर लेना है। अब देखिए मैंने यहाँ पे पांचों रोटी को अच्छे से जॉइंट कर लिया है। अब हम इसमें लगाएंगे थोड़ा सा सूखा आटा और इसको थोड़ा सा बड़े आकार में बेल लेंगे। लीजिए मैंने यहाँ पे इसको बड़ा सा बेल करके तैयार कर लिया है। अब हमें इसको उठाते हुए एक तरफ से फोल्ड करना है। तो आप इसको बहुत ही आराम से दबाते हुए फोल्ड करिए। यहाँ पे इसमें बीच में गैप बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। फोल्ड करने के बाद इसको हाथों से ऐसा बड़ा कर लीजिए, थोड़ा सा रोल कर लीजिए। तो अब हम इसको नाइफ से बहुत ही आसानी से कट करेंगे। इसके आगे का भाग थोड़ा सा हटा देना है और फिर इसको चाकू से धीरे-धीरे चलाते हुए कट करना है। हमें इसको चाकू से एकदम दबाते हुए नहीं कट करना है, नहीं तो इसकी सारी लेयर एक साथ ही छिप जाएंगी और नहीं दिखेंगी। तो हमें इन सभी पीसेस को ऐसे ही चाकू को धीरे-धीरे चलाते हुए कट कर लेना है। जब आप चाकू को ऐसे ही चलाते हुए कट करेंगे तो इसमें बहुत सारी लेयर खुल के आएंगी। तो ये लीजिए, यहाँ पे हमने सभी को अच्छे से कट कर लिया है। यहाँ पे आप लेयर देख सकते हैं, इसकी कितनी सारी लेयर दिख रही हैं। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे एक पीस को लेंगे और इसको बेलन से थोड़ा सा दबा देंगे। हमें यहाँ पे बेलन को बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है, बस एक से दो बार थोड़ा सा घुमा देना है। यहाँ पे हमें ये बहुत ज़्यादा पतली बेल करके नहीं तैयार करनी है, बस थोड़ा सा ही दबाना है। तो इसी तरीके से हम यहाँ पे अपने सारे पीसेस को बना करके तैयार करेंगे। यहाँ पे आप इसकी थिकनेस भी देख सकते हैं, ना ज़्यादा इसको मोटा रखना है और ना ही ज़्यादा इसको पतला रखना है। तो ये लीजिए, बहुत सारी परतों वाले खस्ता को हमने बेल करके तैयार कर लिया है। अब हम चलते हैं इनको सेकने के प्रोसेस में। यहाँ पे हमने ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है। जब ऑयल यहाँ पे अच्छे से गर्म हो जाए तो हमें गैस की फ्लेम को एकदम मीडियम कर लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पे एक एक पीसेस को ऑयल में डाल देना है। जब हम इनको ऑयल में डालें तो एक तरफ से इन्हें सिकने दें, इनको बिल्कुल भी टच ना करें। इसके थोड़ी सी देर बाद यानी कि दो मिनट के बाद जब ये थोड़ा सा एक तरफ से सिक जाएं तो हमें इसे स्पून से पलट देना है। तो आप देखेंगे कि जब ये एक तरफ से हल्का सा सिक जाएंगे तो इनका बहुत ही अच्छा सा कलर आने लगेगा। इस मटरी को सेकने के लिए आप यहाँ पे बहुत जल्दबाजी ना करिएगा, इसमें सात से आठ मिनट लग जाएंगे एक बार इनको सेकने के लिए। तो गैस की फ्लेम को यहाँ पे आप मीडियम ही रहने दें और इनको लो आंच में सिकने दें। जब ये लो आंच में सिकेंगी तो इनकी एक एक लेयर खुलेगी और ये देखने में बहुत ही अच्छी लगेंगी। तो आप ये देखिए, ये दोनों तरफ से बहुत ही अच्छे से सिक चुकी हैं, इसमें बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है। सीखने के बाद इन मटरी को एक एक करके हम निकालेंगे। देखिए ये देखने में कितनी प्यारी लग रही हैं। ये एकदम खस्ता क्रिस्पी मटरी हमारे यहाँ पे बन करके रेडी हो जाती हैं। तो ठीक इसी तरीके से हम यहाँ पे सेकेंड बैच भी बना करके तैयार करेंगे।
सबसे पहले हम ऑयल में मटरी को डाल देंगे और इनको मीडियम फ्लेम में ऐसे ही सिकने देंगे दोनों तरफ से। तो आप देख सकते हैं, दिख रही है ना यहाँ पे बहुत सारी लेयर। तो बहुत सारी लेयर वाली हमारे यहाँ पे मटरी बहुत ही कम समय में बन करके तैयार हो जाती हैं। तो दोस्तों, मटरी तो आपने बहुत बार बनाई होंगी, लेकिन इस तरीके से मटरी आपने अभी तक कभी नहीं ट्राई की होंगी। तो दोस्तों, आप भी एक बार इस मटरी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। आई होप आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और फैमिली दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए। तो ये लीजिए, बहुत सारी लेयर वाली हमारे यहाँ पे खस्ता करारी मटरी बनके तैयार हो चुकी हैं। दोस्तों, आप इन मटरी को लंबे समय तक के लिए स्टोर करके भी रख सकते हो, खासकर ये चाय के साथ बहुत ही टेस्टी लगती हैं। ये मटरी यहाँ पे इतनी खस्ता है कि बच्चे हों या बड़े सबको बहुत ही पसंद आएंगी। तो ये मटरी की रेसिपी को ट्राई करना आप बिल्कुल भी ना भूलें। तो जिसको भी आप ये layered matari खिलाएंगे ना तो सब पूछेंगे ये कैसे बनाया। तो दोस्तों, वीडियो पसंद है तो लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना। तो चलिए मिलते हैं ऐसी ही एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।